हमनों निकल रहे हैं यहां से कल, मंबए वापस आएंगे तीमेरेंगे क्योंकि कोई विकलफ ही नहीं है, हर दवा के पीछे पश्विन्स है पर आपके लेने ना लेने से क्या फरक बढ़ता है? तो फिर किसी भी चीज़ से क्या फरक बढ़ता है? एक्शादी सिनेमा में बहुत कम ऐसी फिल्म्स बनती हैं जो सही माईने में हमारी सोच के दाइरे को एक्सपैंड करने में हमारी मदद करती हों जो हमारे जहन के उन अधेरे कमरों में घुसने की कोशिश करती हों जहां ignorance की धूल के अलावा और कुछ नहीं रहता फिल्में जो अंत में हमें आसान जवाबों के बजाए कुछ पेचीदा सवालों के साथ छोड़ जाएं आज हम बात करेंगे ऐसी ही एक फिल्म के बारे में जिसका नाम है Ship of Theseus जिसे डिरेक्ट किया है फिल्मेकर आनन्द गांधी ने who is not only one of my favorite filmmakers but also one of my favorite contemporary thinkers as well imagine कीजी आप एक अंधेरे कमरे में कुछ लोगों के साथ बैटे हैं और सामने स्क्रीन पर कुछ वीडियो क्लिप्स देख रहे हैं जिने शूट किया है एक Cave Explorer ने जिसकी मौत अभी कुछ ही वक्त पहले हुई है आपको कैसा लगेगा ये जानकर कि वो एक चीज जो आपको वहां बैटे हुए हर इनसान से जोड़ती है वो ये है कि आप सभी जिन ओर्गन्स के उपर जिन्दा हैं वो सभी ओर्गन्स उसी Cave Explorer से आपको डोनेट हुए हैं जिसकी मौत अभी कुछ वक्त पहले हुई है और जिसकी शूट की हुई क्लिप्स को आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं अब यहां पर सवाल ये है कि क्या वो Cave Explorer अभी रूम में मौजूद है या नहीं क्या वो अभी आप सभी के थुरू जिन्दा है या नहीं क्या इंसान सिर्फ अलग-अलग Body Parts को मिला कर बना एक Structure भर है या इंसान अपने Parts के Combination के अलावा भी बहुत कुछ है क्या है वो चीज जो अलग-अलग Body Parts के Combination से बने हुए एक Structure को एक जीता-जाकता Conscious इंसान बनाती है ये फिल्म बेजड है एक Thought Experiment के ओपर जिसका नाम है Ship of Theseus जिसे एक Greek Philosopher Lutarch ने अपनी बुक Life of Theseus में पहली बार रिकॉर्ड किया था ये Ancient Thought Experiment बात करता है Identity, Change और Nature of Existence जैसे Philosophical Topics के बारे में और फिल्म की Central Philosophy इसी Topic के Around Revolve करती हुई जिन्दगी के कुछ गेहन सवालों पर बात करती है अगर इस Thought Experiment को Simple Language में समझना हो तो ये कुछ ऐसा है फर्ज कीजिए एक Ship जिसका नाम है Ship of Theseus अगर उसके Parts को धीरे-धीरे, Plank by Plank पूरा Change कर दिया जाए तो क्या अब भी वो Original Ship of Theseus रहेगा और अगर उन पुराने सभी Parts को मिलाकर एक दूसरा Ship तयार कर दिया जाए तो अब इन दोनों में से हम किसे Original Ship of Theseus कहेंगे यहाँ पर जिस Core Central Philosophical Paradigm की बात की गई है वो है Identity और Change एक आइडिया कि हम कैसे Conclusively यह कह सकते हैं कि हम कहां पर खत्म होते हैं और कहां से हमारा Environment शुरू होता है हमारी Identity कैसे Define होती है क्या हम सिर्फ अलग-अलग Parts का Sum है या उस Sum से उपर हम बहुत कुछ है हमारी फिल्म बेसिकली तीन अलग-अलग Stories के अराउंड रिवॉल्व करती है और हर कहानी एक ऐसे पॉइंट पर आती है जहां उन कहानियों के Characters और हम खुद भी सोचने पर मजबूर हो जाते हैं आइडेंटिटी, ब्यूटी, लाइफ, डेथ, जॉए और सौरो जैसे फिलोसॉफिकल क्वेशन्स के बारे में पहली कहानी है एक ब्लाइंड फोटोगरफर की जिसका नाम आलिया है हम देखते हैं कि कैसे ये फोटोगरफर विजन ना होने के अभाव में भी बहुत अच्छी फोटोगरफी करती है और एक तरफ जहां वो अपने काम से खुश थी, वहीं दूसरी तरफ वो एकसाइटिट थी अपने कॉर्निया ट्रांस्प्लांट को लेकर भी पर जैसे ही उसका कॉर्निया ट्रांस्प्लांट हो जाता है उसके बाद जैसे उसकी जिन्दगी बदल सी जाती है जहां पहले वो बिना कुछ देखे हुए भी इंट्यूटिवली इतनी अच्छी फोटोगरफी किया करती थी वहाँ अब उसके विजन के वापस आ जाने के बाद भी वो फोटोगरफी में स्ट्रगल करने लगती है हम देखते हैं कैसे वो अपने आसपास के सराउंडिंग से अब एक तादाद बनाने में नाकामियाब सी होने लगती है अब यहाँ पर सवाल ये है कि उसकी बॉडी में एक पार्ट के चेंज होने से क्या उसकी होल आइडेंटिटी में एक चेंज आ गया जहाँ पहले ना देख पाने के बावजूद भी वो इंट्यूटिवली अपने आसपास के सराउंडिंग के साथ में एक कनेक्शन फील किया करती थी पर अब एक पार्ट के चेंज होने से पार्ट का सम तो पूरा हो गया पर एज़ अ होल वो क्या शायद इनकम्प्लीट हो गई आपको इस बारे में क्या लगता है कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईए हमारी दूसरी कहानी है एक मौंकी जिसका नाम मैत्रिय है जो एनिमल अब्यूस के लिए फार्मेसोटिकल कंपनीज के अगेंस्ट एक कोट केस लड़ रहा होता है वो ये लड़ाई जानवरों पर किये जाने वाले अत्याचार के खिलाफ लड़ रहा होता है उसका मानना है कि ब्रह्मान में रहने वाला हर जीव बराबर है और हमारे छोटे से छोटे आक्शन्स का प्रभाव कहीं न कहीं दुनिया पर पड़ता है एक सीन में हम देखते हैं कैसे वो एक छोटे से कैटर्पिलर को उठा कर सेफली एक दूसरी जगा पर रख देता है जिसका एक्जिस्टेंस उसके आज पास चल रहे इंसानों के लिए शायद माईने भी नहीं रखता कोट में मैत्रिय की मुलाकात होती है चारवाक नाम के एक इनसान से जो केस में उनकी हेल्प कर रहा होता है मैत्री और चारवाक की फिलोसोफिकल लीनिंग्स की वज़ा से उन दोनों का एक बहुत अच्छा रिलेशन्शिप बनने लगता है और वो धीरे धीरे अपने अपने फिलोसोफिकल बिलीव्स एक दूसरे के साथ में शेयर करने लगते है यहाँ पर इंट्रस्टिंग बात यह है कि चारवाक एक फिलोसोफिकल स्कूल अफ थौट है इंडियन फिलोसोफि में जो पूरी तरह से मटेरिलिजम पर बेज़ड है और किसी भी तरह के मॉरलिस्टिक व्यूपॉइंट और आर्गुमेंट्स का खंडन करता है और फिल्म में मैत्रिय के बिलीव्स को काउंटर करने वाले कैरेक्टर का नाम चारवाक रखना मुझे परसनली बहुत इंट्रस्टिंग लगा अब कहानी में डिलेमा तब शुरू होता है जब मैत्रिय को लिवर सिरॉसिस नाम की बिमारी हो जाती है और उसके इलाज के लिए उसे लिवर ट्रांस्प्लांट करवाना पड़ेगा साथ ही वो सभी दवाईयां लेनी पड़ेंगी जो उन जानवरों पर एक्सपेरिमेंट किये जाने की वज़ा से बनती है पर वो दवाईयां लेने से साफ इंकार कर देता है ये कहकर कि दूसरा कोई और विकल्प नहीं है हर दवाईय के पीछे पशुहिंसा है वो बीमारी के जलते मरना पसंद करेगा पर वो दवाईयां लेना उसे हर्गिस मन्जूर नहीं था चारवाक और बाकी सभी लोग मैत्रिय को समझाने की बहुत कोशिश करते हैं पर मैत्रिय अपने बिलीव सिस्टम से कॉम्प्रमाईज करने को बिल्कुल तयार नहीं होता आगे हम देखते हैं कि कैसे मैत्रिय की हेल्थ और ज़्यादा खराब होने लगती है वो बेड़ पर लेटा हुआ है और हिल तक नहीं पा रहा होता है और एक लास्ट टाइम चारवाक मैत्रिय को देखने आता है और उसके लिए एक एल्फबेट बुक एज़ गिफ्ट लेकर आता है यहाँ एक लास्ट बार चारवाक मैत्रिय को अपना पस्पेक्टिव शेर करने की कोशिश करता है वो कहता है कि कैसे इंसानी सभ्यता ने गौड, सोल, हेवन, आफ्टर लाइफ और यहाँ तक की लाइफ इमिटेटिंग टेकनोलोजीज को बनाया सिर्फ उस एपसलूट एंड को किसी तरीके से ट्रांसेंड करने के लिए और अंत में हम मर जाते हैं किसी एक आइडिया के लिए जो शायद हमें किसी तरीके की इंमॉर्टैलिटी प्रदान करता है एक फाइनल आंसर एक फाइनल कॉंक्लूजन एक मान्यता जो शायद हमें एक फाइनल आंसर दे देती है जिसे पकड़ कर हम सैटिस्फाइ होकर बैठ जाते हैं ये फाइनल आंसर्स को लेकर हमारा अप्सेशन इतना ज़ादा उप्रेसिव है आगे हम देखते हैं चारवा को लाइफ के साइकलिकल नेचर के बारे में बात करता हुआ वो कहता है कि कैसे उसके शरीर का एक पाट कभी जानवर के शरीर का कोई पाट रहा होगा और आगे जाकर कोई मिनरल बन जाएगा या शायद एक प्लांट के रूप में बदल जाएगा जिस पर कभी जाकर एक फ्रूट स्प्राउट करेगा और उस फ्रूट को किसी बर्ड के द्वारा खाया जाएगा कैसे हमारे शरीर का हर एक आटम यूनिवर्स के द्वारा रिसाइकल कर दिया जाएगा हमें लगता है कि हम बस एक इनसान है जिसकी अपनी एक इंडिविज्वल आइडेंटिटी है पर नहीं हम एक कॉलोनी है एक माइक्रोकॉज्म जिसके अंदर जितने हिूमन सेल्स हैं उसके दस गुना जादा बैक्टीरियाज रहते हैं फिर चारवाग बात करता है यूनिलाटरलिस कॉडिसेप्स के बारे में जो की एक फंगस है वो बताता है कि कैसे ये फंगस एक छोटी सी चीटी की बाड़ी में उसके रैस्पिरेशन की प्रॉसस के माध्यम से एंटर करता है उसके स्मेल के परसेप्शन को हाईजैक करता है और फिर उसे यूस करने लगता है अपने फूड और शेल्टर के रूप में और जब वो फंगस रिप्रिड्यूस करने के लिए रेडी हो जाता है तो उसी चीटी के सर को रप्चर करता हुआ ग्रो करने लगता है चीटी के एक्सो स्केलेटन को इंटेक्ट रखकर और इस तरीके से चीटी खत्म हो जाती है और फंगस ग्रो करता चला जाता है और यहा कोटा सा माइक्रोसकोपिक फंगस उस चीटी के साथ ये सब कर देता है सोचिए हमारे अंदर ट्रिलियन्ज ओव बैक्टिरियाज रहते हैं हम कैसे ये जान सकते हैं कि हम कहां खत्म होते हैं और कहां से हमारा एंवायर्मेंट शुरू होता है इस पूरे सीन में सिर्फ चारवाग बोलता है और मैत्रियाज चुप चाप सुन रहा होता है शायद ये भी एक सिंबल है इस बात का कि अब उसको मौत सामने खड़ी हुई दिख रही हैं और जब हम अपने डेथ बेड पर होते हैं तो हमारे सभी कॉंसेप्ट्स सभी आइडि हिलने लगते हैं शायद वो टाइम मैत्रिया की लाइफ में अब आने वाला था और एंड में जब मैत्रिया दम तोडने ही वाला होता है तब हमें दिखता है एक लश ग्रीमरी का सीन जो शायद लाइफ को दर्शानी के लिए as a symbol फिल्म में यूज किया गया है और उस सीन के बाद हम देखते हैं कि मैत्रिया अपने साती से कहता है कि वो ट्रांस्प्लांट के लिए तयार है शायद कभी ना कभी हम सभी की लाइफ में वो पॉइंट आता है जब हमें उन सभी बिलीव सिस्टम्स पर क्वेश्चन करना पड़ता है जो हमने लाइफ टाइम पकड़ कर रखे होते हैं और शायद यही मैत्रिया के साथ भी हुआ हमारी तीसरी कहानी है नवीन की जिसका अभी अभी किड्नी ट्रांस्प्लांट हुआ है नवीन एक स्ट्रॉक ट्रेडर होता है जो की पूरे तरीके से मटिरिलिस्टिक इनसान होता है उसे जिन्दगी में ये इंटिलेक्चुल डिसकशन्स और फिलोसोफिकल बातों में हैं कि कैसे उसकी नानी बार-बार उसे समझाने की कोशिश करती है कि जिन्दगी में पैसे और रिसोर्स के अलावा भी बहुत कुछ है और हम सभी इस दुनिया में कोई खास मकसद के लिए आते हैं हमें अपनी लाइफ के मीनिंग को ढूंगना चाहिए और कुछ मीनिंफु करना चाहिए इस बात पर नवीन उनसे कहता है कि वो अच्छा खाता है अच्छा पहनता है जिन लोगों के बीच वो उठता बैठता है वो लोग उसकी इज़त करते हैं उसे इसके अलावा और कुछ समझ नहीं आता उसकी कोई इच्छा नहीं है ग्यानी बनने की और वो मान जानता है कि किसी और से उसकी जिन्दगी को सैक्रिफाइस करने को कहना किसी बड़े उद्देश्य के लिए ये बहुत भारी एक्सपेक्टेशन है किसी से भी पर उसका ये बिलीफ तब शेक होता है जब उसे हॉस्पिटल में शंकर नाम का एक लेबर मिलता है जिसकी किड़नी एक दूसरे छोटे हॉस्पिटल में वहाँ के डॉक्टर्ज ने धोके से निकाल ली होती है ये सुनकर शंकर शौक में आ जाता है और पहले उसे ये लगने लगता है कि कहीं उसके अंदर जो किड़नी ट्रांस्प्लांट हुई है वो शंकर की ही तो नहीं पर ऐसा नहीं होता लेकिन शंकर की इस हालत को देखकर नवीन बहुत परिशान होने लगता है और वो शंकर से वादा करता है कि वो उसे जस्टिस दिला कर रहेगा और वो ये पता करके रहेगा कि उसकी किड़नी किसे दी गई है और उसकी एक होज उसे सीधा स्टॉक होम ले जाती है जहां वो मिलता है उस इंसान से जिसको शंकर की किड़नी ट्रांस्प्लांट हुई थी पर उस इंसान को भी इसके बारे में कोई आइडिया नहीं होता कि किड़नी को इस तरीके से चुराया गया है वो इंसान भी ये सुनकर परिशान हो जाता है पर वो किड़नी वापस देने से मना कर देता है और लास्क में हम देखते हैं कि कैसे वो नवीन से बात करने से भी मना कर देता है कहानी में आगे हम देखते हैं कि कैसे वो इनसान शंकर को बहुत से पैसे किड्नी के बदले देता है और शंकर भी पैसे लेकर खुश हो जाता है शंकर ये सोचता है कि उसे किड़नी वापस नहीं चाहिए पर ये इतने पैसे उसे उसकी गरीबी से बाहर ला सकते है पर ये देखकर नवीन बहुत हैरान रह जाता है कि कैसे शंकर बदल गया और वो पैसे लेने के लिए रेडी हो गया वो सारा जस्टिस वो सारी लड़ाई का मानो कोई मीनिंग ही नहीं था शंकर के लिए नवीन शंकर को बहुत समझाने की कोशिश करता है कि उसे अपने लिए लड़ना चाहिए और कोड़ जाना चाहिए पर शंकर नवीन की कोई बात नहीं सुनता और वो नवین को ये कह देता है कि प्लीज वो उसका पीछा छोड़ दे नवीन ये देखकर कही न कहीं बहुत दुखी होता है कि उसने किसी की मदद करना चाही और उसे बदले में ये नतीजा मिला पर कहीं न कहीं नवीन भी एक टाइम पर शंकर जैसा ही होता था जिसे सिर्फ पैसे से मतलब था और बाकी कोई बात उसे समझ नहीं आती थी जब वो अपनी नानी को यह सब बताता है तो उसकी नानी उसे कहती है कि तुमने कोशिश की यही बहुत है और नवीन भी इस बात से खुश रहता है कि अटलिक्स उसने कोशिश तो की कोई और कैसे रियाक करता है, हमें बदले में क्या बोलता है, हमारे साथ क्या करता है इससे हमें कोई फरक नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि शायद कभी-कभी कुछ अच्छा करने की कोशिश करना ही बहुत होता है उससे जादा शायद हम भी और कुछ नहीं कर सकते किसी इनसान को पूरे तरीके से बदलना उसे चेंज करना वो हमारे बस में नहीं होता और नवीन के साथ भी यही होता है उसे इस बात का गिल्ट तो हमेशा रहेगा कि शंकर अपनी बात से पलट गया पर इस बात से उसके अंदर शायद ये खयाल कभी नहीं आएगा कि अब वो किसी की मदद नहीं करेगा बलकि ये आक्शन लेकर शायद उसे उसकी जिन्दगी का एक मकसद और मीनिंग दोनों मिल गए और अब हम आते हैं मूवी के क्लाइमेक्स पर जहां बहतरीन तरीके से तीनो स्टोरीज का कल्मिनेशन होता है यहां हम देखते हैं नवीन, मैत्रिय, आलिया और बाकी कुछ लोगों को जिने एक म्यूजियम में बुलाया होता है कुछ वीडियो क्लिप्स देखने के लिए जिसे उस केव एक्स्प्लोरर ने शूट किया होता है जिसके और्गन्स को इन सभी लोगों में ट्रांस्प्लांट किया गया है तो अब हम आते हैं उसी सवाल पर जो हमने पहले पूछा था क्या उस रूम में वो केव एक्स्प्लोरर मौजूद है क्या वो Cave Explorer इन सभी लोगों के थुरू जिन्दा है या नहीं क्या इनसान सिर्फ अलग-अलग Body Parts को मिला कर बना एक structure भर है या इनसान अपने Parts के Combination के अलावा भी बहुत कुछ है क्या है वो जो अलग-अलग Body Parts के बने हुए complex structure को एक जीता-जाकता conscious इंसान बनाता है इस बात का जवाब आनन ने खुद एक वीडियो में कुछ इस तरह से दिया हैं अलगए बुष्द बनात कि रहसे ऑगावाद संसान बिप्रावस को चीडियोग और से चांव है अपने ओह बहुं हैं डेपी हैं प्रואל कर यचिज भी इस प्रवादे दिरेशने। and the relief of making a choice if and when we do so is it an illusion then the whole being greater than the sum of its parts and the answer seems simple there is a sum of all the parts and then there is a sum of all the interactions and the relationships between the parts and then there is a sum of all the interactions and the relationships that the parts of the unit have with its environment and the whole is made up of all these parts so if there are a few hundred parts that the whole can be a few billion times larger than the parts and when the parts stop interacting with each other the sum stays and the whole vanishes and that is a dead parrot simple language में कहें तो बात ये है कि जो whole है वो sum of parts से बहुत बड़ा होता है क्योंकि whole सिर्फ parts का combination भर नहीं होता बलकि उन parts का combination और उन parts का आपस में interaction और सभी parts के combination का अपने आसपास के environment से relationship और interaction ये सभी कुछ मिलाकर whole बनता है तो बहुत से parts को मिलाकर बना हुआ एक whole उन parts के combination से billions और trillions टाइम्स बड़ा होता है और जब वो parts आपस में interact करना बंद कर देते हैं तो sum of parts तो रहता है पर whole खत्म हो जाता है इस philosophy को हम फिल्म में तीनों stories में कहीं न कहीं जलकते हुए देख सकते हैं फिल्म के अंदर visual metaphors और symbols को बहुत खुबसूरती से use किया गया है फिर चाहे वो आलिया के cornea transplant के बाद उसके visual perspective को बहुत tightly frame करना हो जिससे हमें उसकी immediate surrounding के साथ के conflict को feel करने में मदद मिले फिर चाहे वो मैत्रिया का उस caterpillar को उठा कर safely रखना हो या फिर मैत्रिया और चारवा के walking conversations में मैत्रिया के better argument देने पर अपनी जगा को change करके थोड़ा सा उपर चलना हो या फिर नवीन और उसके दोस्त का शंकर की locality में entry करने का scene हो जहाँ पहले उनकी कार वहां फस जाती है और बाद में हमेशा जब भी शंकर तक पहुँचने की कोशिश की जाती थी तो नवीन और उसका दोस्त वहां की narrow lanes में फसने लगते थे और शंकर तक पहुँचना बहुट difficult हो जाता था शायद ये एक symbol था have और have nots के बीच के gap को दर्शाने के लिए कि नवीन को कितनी मुश्किल हो रही है अपने paradigm से निकल कर शंकर की दुनिया में जाने के लिए अब film की cinematography के बारे में तो मैं क्या ही कहूँ Just outstanding मैंने शायद ही ऐसी कोई हिंदी फिल्म देखी हो जहां पर इतने लंबे लंबे टेक्स हैं जो की philosophical conversations से भरे हुए हैं कोई cuts नहीं है बहुत से scenes बस चलते जाते हैं ऐसा लगता है मानो film नहीं बलकि हमारे सामने एक real conversation चल रही हो और जैसा मैंने वीडियो के starting में कहा था कि बहुत कम ऐसी films होती हैं जो अंत में हमें आसान जवाबों के बजाए कुछ पेचीदा सवालों के साथ छोड़ जाएं Ship of Theseus एक ऐसी ही film है जो कि हमें बहुत से open ended questions पर छोड़ जाती है और एक सवाल जिसके साथ मैं इस वीडियो को end करना चाहता हूँ वो फिल्म के end में आता है और वो ये है ऐसा कहरे है कि शेर में ऐसा पहली बार हुआ कि एक आदम से आट लोगों को ट्रांस्प्राइंट हो कर दो सुच कहा लगे जाए राट के जोकर फिल्कररे मतलब हम सब लोगों के अंधर एक आदू इंगे पुर्जे आए जिवे लेकरी तो आदी बनता होगा तो पुछबी अगता होगा ना वर्ला पुर्जे पतल आज आख सआपने पतल जाता है क्या पता याँ